नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं पंकज शर्मा, आपकी हिंदी अध्यापिका, आप सभी के अच्छे स्वास्थ्य की कामना करती हूँ। आज मैं आप सभी को एक कहानी सुनाऊँगी, जिसका शीर्षक है Rajkumar Siddharth. यह कहानी हमने आपकी हिंदी की पाठ्य पुस्तक से ली है। बहुत पुरानी बात है। कपिल वस्तु के राज उद्यान में एक राजकुमार टहल रहा था। राज उद्यान अर्थात राजा का बगीचा। राजकुमार का नाम था सिद्धार्थ। सिद्धार्थ बहुत दयालु था। अचानक उसे एक दर्दनाक आवाज़ सुनाई दी। दर्दनाक अर्थात दर्द से भरी हुई। उसे समझते देर ना लगी कि यह एक हंस की आवाज़ है। पर हंस की आवाज़ में इतना दर्द क्यों? वह दौड़ा दौड़ा उसी ओर गया जहाँ से दर्दनाक आवाज़ आ रही थी। राजकुमार ने देखा एक हंस तीर से घायल होकर ज़मीन पर पड़ा था। उसके शरीर से खून बह रहा था। राजकुमार को बहुत दुख हुआ। उसने हंस को गोद में उठाया, उसका तीर निकाला और घाव को साफ़ पानी से धोया। तभी वहाँ उसका चचेरा भाई देवदत्त आ गया। चचेरा अर्थात चाचा का बेटा। उसके हाथ में धनुष था। वह बोला, इस हंस को मुझे दे दो, इसको मेरा तीर लगा है। सिद्धार्थ ने हंस को देने से मना कर दिया। देवदत्त बोला, मैं राज दरबार में तुम्हारी शिकायत करूँगा। यह कहकर वह गुस्से से पैर पटकता हुआ वहाँ से चला गया। देवदत्त और सिद्धार्थ दोनों ही राज दरबार में पहुँच गए। देवदत्त बोला, महाराज, मुझे न्याय चाहिए। मैंने इस हंस का शिकार किया है, इसलिए यह मेरा है और सिद्धार्थ इसे मुझे नहीं दे रहा है। राजा ने सिद्धार्थ से पूछा, तुम इस हंस को देवदत्त को क्यों नहीं दे रहे? सिद्धार्थ बोला, देवदत्त ने इसे मारना चाहा और मैंने इसे बचाया है, तो फिर यह हंस देवदत्त का कैसे हुआ? यदि मैंने इसे दे दिया तो यह इसे मार देगा। यह सुनकर राजा चुप हो गए और थोड़ी देर बाद बोले, मारने वाले से बचाने वाले का हक हक अधिक होता है, इसलिए यह हंस सिद्धार्थ के पास रहेगा। सिद्धार्थ की आँखों में अब खुशी की चमक थी। तो यह थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। तो देखा बच्चों, इस कहानी से हमने सीखा कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है, इसलिए हमें अहिंसा का पालन करना चाहिए और पशु पक्षियों से प्रेम करते करना चाहिए। धन्यवाद।